हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ कल के दिन की बात करें, कल सुबह इस चैनल के ऊपर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पावरफुल वीडियो आने वाला है, कुछ नया सीखने को मिलने वाला है, तो ज़रूर कल के दिन के लिए इस चैनल को भी रिमाइंडर सेट करके रख लेना, कल का वीडियो मिस मत कर लेना। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल तो इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सर दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले कुछ important stocks and maximum companies की बात करें तो उनके क्वार्टर टू के अपडेट से रिलेटेड ही हम लोग बात यहाँ पे करने वाले हैं। सो, यहाँ पे सबसे पहले अगर हम लोग बात करेंगे HDFC Life, yes HDFC Life देखा गया तो अच्छी कंपनी है, बट येस यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि पिछले एक डेढ़ साल से इंश्योरेंस सेक्टर में हम लोग को कुछ इतना खास परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। सो, इस वक्त इनके नंबर्स कैसे रहे, नंबर्स यहाँ पे मैंने स्टडी कर लिए हैं, ईयर ऑन ईयर बेसिस अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा है। क्वार्टरली और अगर अच्छा कर लेते तो और भी बेटर परफॉर्मेंस यहाँ पे हो सकता था। सो, देखा गया ओवरऑल तो ओके ओके टाइप का परफॉर्मेंस था एंड बाजार ने भी जो रिएक्शन यहाँ पे दिया है नंबर के प्रति वो भी ओके ओके टाइप का ही रिएक्शन यहाँ पे दिया है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो Route Mobile, Route Mobile की अगर हम लोग बात करें ड्यूरिंग द मार्केट नंबर यहाँ पे आ चुके हैं एंड नंबर के बाद आप देख सकते हो स्टॉक लगभग साढ़े छः परसेंट से भी ज़्यादा गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो क्या नंबर खराब है? तो दोस्तों मैंने पर्सनली नंबर्स तो यहाँ पे मैंने रीड कर लिए हैं, ऐसा इतना भी ज़्यादा खराब यहाँ पे नहीं है। तो सर अगर नंबर खराब यहाँ पे नहीं है तो इतनी बड़ी गिरावट क्यों? तो ये समझ में यहाँ पे नहीं आता है। कितने सारे कंपनीज के नंबर देखता हूँ, नंबर तो अच्छे हैं क्वार्टरली ईयरली, बट यहाँ पे तेज़ी तो छोड़िए सीधा गिरावट आ जाती है, तो ऐसा क्यों? तो दोस्तों मैं इस सवाल का जवाब बहुत बार मैं आप लोगों को दे चुका हूं कि हर एक इंडिविजुअल का अपना अपना तरीका होता है चीज़ों को पढ़ने से रिलेटेड एंड अपनी अपनी पोजीशन होती है। जैसे कि अगर मैं बात करूं, अगर मैं मेरी बात करूं तो मेरा नज़रिया क्या होता है, मैं होता हूं लॉन्ग टर्म, मैं नंबर्स को देखता हूं लॉन्ग टर्म के हिसाब से। बट ऐसे ही बहुत सारे लोग मार्केट में हैं जो कि नंबर को शॉर्ट टर्म के हिसाब से एक्सपेक्ट करके चलते हैं एंड पैसा लगाते हैं। ये मैं क्लियर कर चुका हूँ बहुत सारे वीडियोस में कि मान लीजिए मिस्टर एक्स करके कोई है, वो शॉर्ट टर्म वाले हैं, वो एक्सपेक्ट करते हैं कि मुझे Route Mobile के नंबर्स इतना इतना चाहिए था। मान लीजिए कि उनका जो, अ, प्रॉफिट, कोई भी एक नंबर ले लेते हैं कि यहाँ पे 80 होना चाहिए था नंबर, एंड हकीकत में नंबर आया वहाँ पे 70, जो कि लास्ट टाइम के हिसाब से ज़्यादा ही है। लास्ट टाइम 50 था, इस वक्त 70 आया, तो नंबर तो अच्छे लगेंगे। बट जिस व्यक्ति ने, जिस ग्रुप ने, इंस्टीट्यूट ने 80 को देखकर यहाँ पे एक्सपेक्ट करके नंबर मतलब पैसा लगाया था, वो शॉर्ट टर्म वाला था, उसको वो नंबर अच्छे नहीं लगेंगे, वो पैसा निकाल लेता है। तो इसीलिए यहाँ पे हम लोगों को ओवरऑल नंबर अच्छे देखने के बावजूद भी वो गिरावट देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो इसका अर्थ ये नहीं कि नंबर खराब है करके, जो वो शॉर्ट टर्म वाली व्यक्ति थी, जो ग्रुप था, उनको वो नंबर पसंद नहीं आए, इसलिए उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे कर ली। सो लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर हम लोग देखें, नजरिए के हिसाब से देखें, तो Route Mobile का नंबर हम लोग को अच्छा ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, आप अपने आप को पहले मतलब डिसाइड करो कि आप हो कौन, क्या आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो या फिर आप शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे आए हो। शॉर्ट टर्म के लिए नजरिया अलग होता है कंप्लीटली। लॉन्ग टर्म की अगर हम लोग बात करें तो उसका एक डिफरेंट स्टोरी होता है। जैसे मैंने आप लोगों को बहुत सारे वीडियोस में बताया, क्या बताया कि बिग पिक्चर, अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो बिग पिक्चर देखना आपको यहाँ पे आना चाहिए। बड़ा पिक्चर समझते हो ना, इसका बेस्ट एग्जाम्पल और कोई हो ही नहीं सकता। मैंने एग्जाम्पल में बहुत बार बताया येस बैंक। येस बैंक का बिग पिक्चर क्या था, मैं पुराने ओल्ड येस बैंक की बात कर रहा हूँ, जब वो 400 के करीब था, बहुत जोरदार क्रैश हुआ था, लगभग 200 के आसपास आया था एंड वापस वो रफली 200 के बाद 300 के करीब गया था। तो ये शॉर्ट टर्म की पिक्चर देख के बहुत सारे लोगों ने क्या किया, बोला येस बैंक खरीद लो करके देखो अच्छा है, कुछ डेंजरस चीज़ नहीं है, डरने की बात नहीं है। बट मैंने बिग पिक्चर देखा था और बिग पिक्चर के हिसाब से जैसे मैंने आप लोगों को कहा था कि जब तक ऑडिट रिपोर्ट सामने नहीं आती है तब तक जाना नहीं चाहिए, एंड बाद में क्या हुआ वो हर किसी को पता है। तो इसलिए कहना चाहूँगा कि short term and long term ये अलग अलग बात होती है, इसको मिक्स करके देखोगे ना तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो मैं तो हूँ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर, अगर आप इस चैनल को देख रहे हो तो एज अ आप भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर होंगे तो आप चीज़ों को रिलेट कर पाओगे, वरना आप मिसमैच हो जाएगा। सो Route Mobile की अगर बात करें तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से अच्छी कंपनी है, आप ज़रूर नंबर को लॉन्ग टर्म के हिसाब से कंसिडर करके आगे बढ़ सकते हो। चलिए वही चीज़ें अभी जो मैंने इतना आप लोगों को लंबा चौड़ा ये जो भाषण दिया, प्रवचन दिया, उसका फ़ायदा यहाँ पे भी होगा। सर Bajaj Finance के नंबर तो कल बहुत ही अच्छे लग रहे थे, तो ये क्या हो गया? अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, ये शॉर्ट टर्म के लिए किसी को लगा होगा और बेटर आना चाहिए था परफॉर्मेंस, तो उसको वो अच्छे नहीं लगे तो वो प्रॉफिट बुकिंग कर लेता है। बट बड़ा पिक्चर अगर आप देखोगे तो वो अच्छा ही रहता है। एंड लॉन्ग टर्म के लिए अगर मैं बात करूँ बिग पिक्चर के हिसाब से तो कंपनी ने नंबर अच्छे ही दिखाए हैं। ऐसी बात नहीं कि यहाँ पे अगर कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाती है एंड नेक्स्ट दिन अगर गिर जाता है तो वो स्टॉक खराब हो गया करके, या फिर कंपनी के नंबर खराब है करके एंड नेक्स्ट दिन अगर रॉकेट की तरह वो भाग रहा है तो इसका अर्थ ये नहीं हो गया अरे बहुत अच्छे नंबर है करके, बिल्कुल भी नहीं। आपको अपना स्टैंड यहाँ पे लेना चाहिए। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि मैंने स्टडी किया, उसके हिसाब से मुझे फलाना फलाना कंपनी के नंबर अच्छे लगे, दैट्स it. And मैं एक लॉन्ग टर्म के हिसाब से बात यहाँ पे कर रहा हूँ। सो Bajaj Finance भी उसी कैटेगरी में यहाँ पे आ जाता है। अगर आप इसका पाँच साल का भी डेटा देखोगे 300% के रिटर्न्स तो आपको देखने को मिलेंगे, बट इसके पहले ऐसे कई बार हुआ है कि नंबर्स आ जाते हैं उसके बाद वो गिर जाता है, गिर जाता है। बट आपको बिग पिक्चर अगर देखने को आ रहा है तो आप देख सकते हैं बड़े पिक्चर में तो स्टॉक तो ऊपर यहाँ पे जा रहा है। तो ये चीज़ें आपको बाइफर्केट यहाँ पे करनी आनी चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे Bajaj Finserv। Bajaj Finserv के भी नंबर कमाल के नंबर्स आए हैं। सो कमाल के नंबर तो ये गिरावट सेम वही जो अभी मैंने बातें बोली, आप रिवाइंड करके देख लेना, वही चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे एप्लीकेबल होती हुई देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। कंपनी का स्टैंड अलोन परफॉर्मेंस भी अच्छा है एंड कंसोलिडेटेड में तो सारी चीज़ें आ ही जाएगी, Bajaj Finance का भी नंबर इसमें आ ही जाएगा। सो, दोनों नंबर्स बहुत ही कमाल के देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो, ज़रूर अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो इन नंबर्स के प्रति रिएक्शन देखकर आपने डिसीजन नहीं लेना होता है, आपने अपने हिसाब से नंबर्स देखकर डिसीजन लेना होता है। एंड उसके हिसाब से आप लोगों ने ज़रूर, चाहे वो Route Mobile हो, Bajaj Finance हो, फिनसर्व हो, ज़रूर आप लोगों ने कंटिन्यू यहाँ पे करने में कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। BERGER Paint क्यों गिरा, इससे रिलेटेड कोई अलग से बात बताने की जरूरत यहाँ पे नहीं है, हर किसी को पता है एशियन पेंट के नंबर कैसे हम लोग को देखने को मिले, वैसे BERGER Paint से रिलेटेड एक्सपेक्टेशन हम लोग को वही देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड उसी के चलते हम लोग को यहाँ पे गिरावट, मतलब नंबर वन कंपनी अगर ऐसा परफॉर्मेंस करेगा तो नंबर टू का परफॉर्मेंस वैसे ही होने के चांसेस यहाँ पे हो सकते हैं। हालांकि BERGER Paint कोई हल्का स्टॉक नहीं, अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो एंड अगर आप एक सेफ रिटर्न कमाना चाहते हो तो BERGER Paint के साथ आप इजीली कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे Axis Bank, yes Axis Bank के नंबर बाजार को बहुत अच्छे लगे, राइट। एंड जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि शॉर्ट टर्म वाले भी जो थे उनको भी नंबर्स वो अच्छे लगे। शॉर्ट टर्म वाले मतलब जैसे, अ, बेस्ट एग्जांपल रहेगा A U small finance bank. अभी बहुत सारे लोग वहाँ पे भी डिस्टर्ब हो गए, sir A U small finance bank ने तो इतना अच्छा नंबर दिखाया, नेक्स्ट दिन पाँच परसेंट गिर गया। तो जैसे मैंने आपको बताया आप लॉन्ग टर्म वाले हो ना तो आपको अच्छा लगा होगा, शॉर्ट टर्म वालों का नजरिया कुछ और होता है। AXIS Bank की बात करें तो यहाँ पे नंबर्स तो कंपनी ने, मैंने कल भी आप लोगों को बता दिया था कि बहुत ही कमाल के नंबर्स दिखाई दिए थे। AXIS Bank ने इससे पहले इस प्रकार का परफॉर्मेंस तो कभी नहीं दिखाया था एंड इसीलिए AXIS Bank तो मतलब लिटरली फ्लैट चलने वाला स्टॉक है। आज सडनली आप देख सकते हो साढ़े नौ परसेंट की तेजी और इस एक ही बैंक ने पूरे bank nifty में मतलब और भी उम्मीद की जान डाल दी। तो इसके चलते हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं बैंक का एनपीपी भी बहुत ही अच्छा खासा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला था एंड बाजार को भी ये नंबर चौंकाने वाले लगे, क्योंकि जैसे मैंने आपको बोला ना AXIS Bank यूजुअली थके हुए नंबर्स देता है एंड इसीलिए अगर आप इसका परफॉर्मेंस भी देखोगे यूजुअली एक साल का, अभी तो आज अच्छा भागा है, पाँच साल का भी परफॉर्मेंस तो ओके ओके टाइप का फ्लैट टाइप का ही परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो AXIS Bank भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे चुका है, उसका रिएक्शन भी आज के दिन अच्छा ही देखने को यहाँ पे मिला है। Then हम लोग बात करेंगे Indian energy exchange IEX। So IEX के नंबर कल हम लोगों ने स्टडी यहाँ पे किए ही थे। कंपनी के नंबर में एज सच कोई भी पॉजिटिविटी तो हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिली थी, राइट। एंड उसी का नज़ारा हम लोग को मतलब हर किसी ने कमेंट सेक्शन में भी प्रेडिक्ट किया था कि आज के दिन गिरावट तो होनी है, कितनी गिरावट होनी है वो देखना बाकी था। तो साढ़े चार परसेंट की अच्छी खासी गिरावट IEX में हम लोग को यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिली है। सो IEX के नंबर भी हम लोगों ने यहाँ पे देखे थे, usually year on year basis ठीक है, बट क्वार्टरली अगर हम लोग बात करें बिल्कुल फ्लैट परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा था। एंड ईयरली अगर हम लोग बात करें जो गैस एक्सचेंज से रिलेटेड भी चीज़ें हैं जो कि बाद में उन्होंने बेच दिया वो बिजनेस, तो इससे रिलेटेड जो परफॉर्मेंस था वो ओवरऑल नीचे ही देखने को यहाँ पे मिलने वाला था। सो मिड कैप क्वालिटी की कंपनी एंड मिड कैप में किस तरीके से हरकतें हम लोग को होती हुई देखने को मिल जाती है वो अभी बहुत सारे लोगों को पता यहाँ पे चल रही है। जैसे मैं बोलता हूँ ना कि ये लार्ज कैप है, ये मिड कैप है, ये स्मॉल कैप है, ये माइक्रो कैप है, ये पेनी है, इसका इंपॉर्टेंस अभी बहुत सारे लोगों को समझ में यहाँ पे आ रहा है, क्योंकि जो छोटे कंपनीज जितने होते हैं उनमें हम लोग को ज़्यादा वाइड यहाँ पे करेक्शंस देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। इसका अर्थ ये नहीं कि लार्ज कैप में नहीं होता है, लार्ज कैप में भी होता है, बट अगर आप एवरेज देखोगे तो मैक्सिमम हम लोग को ये चीज़ें जितना आप नीचे जाओगे उनमें हम लोग को ये चीज़ें ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल जाती है, ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिल जाती है। Then बात करेंगे दोस्तों WIPRO. WIPRO से रिलेटेड यहाँ पे देखा गया तो कल के दिन सीएफओ ने तो एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट यहाँ पे दिया था। Then यहाँ पे WIPRO की बात करें तो बहुत सारे लोगों ने ये भी कहा कि प्रेम जी, जब आप सभी लोगों को पता है कि, अ, अजीम प्रेम जी की बात करें, उन्होंने WIPRO को इतना बड़ा यहाँ पे बना दिया, तो बहुत सारे लोगों ने सवाल भी ये पूछा कि क्या अभी WIPRO वैसा ही परफॉर्मेंस करेगा, क्या एम्प्लॉय से रिलेटेड पहली जो चीज़ें चलती थी वैसी ही चलेगी, क्या ट्रांसपेरेंसी भी उसी के हिसाब से चलेगी। सो दोस्तों इसी से रिलेटेड जो WIPRO के अभी के जो हेड है रिशाद प्रेम जी की अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने यहाँ पे बता दिया कि उन्होंने एक सीनियर जो एम्प्लॉय थे उनको उन्होंने 10 मिनट के अंदर यहाँ पे फायर कर दिया। क्यों फायर कर दिया? क्योंकि यहाँ पे इंटीग्रिटी से रिलेटेड उनको यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिला, ह्यूज इंटीग्रिटी वायोलेशन। तो वहाँ, वहाँ पे ये चीज़ें करके, ये ब-, बातें बता के, मतलब जो सवाल पूछा था उसका जवाब देके उन्होंने ये बताने की कोशिश की हाँ अभी भी WIPRO अगर देखा गया तो इंटीग्रिटी के चलते, ट्रांसपेरेंसी के चलते अच्छा खासा यहाँ पे काम कर रहे हैं, कोई भी फिर एम्प्लॉय क्यों ना हो, हायर लेवल का कितना भी क्यों ना हो, हम लोग यहाँ पे इस प्रकार के डिसीजन लेने के लिए पीछे यहाँ पे हटते नहीं है। तो जस्ट एक इन्फॉर्मेशन थी जो कि आप लोगों को पता होनी चाहिए थी, क्योंकि मैनेजमेंट से रिलेटेड इससे बारे में आप लोगों को थोड़ा बहुत प्लस दो पॉइंट पता चल जाता है। देन बात करेंगे KPIT Tech। आज के दिन आप देख सकते हैं 9% की दमदार तेजी देखने को यहाँ पे मिली है। तो इसलिए जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि नंबर देखने के बाद short term and long term ये अलग-अलग व्यू आप लोगों का यहाँ पे होना चाहिए, राइट। अभी जिन लोगों ने सिर्फ यहाँ पे शॉर्ट टर्म का मतलब लॉन्ग टर्म के लिए एक्चुअली इन्वेस्ट किया था बट शॉर्ट टर्म का व्यू देखकर एग्जिट कर लिया, वो अभी वापस एंट्री करने की सोच रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना। KPIT Tech ये बहुत ही अच्छी कंपनी, कंपनी के नंबर भी डिसेंट ही देखने को यहाँ पे मिले थे एंड लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप जरूर इसको कंटिन्यू करेंगे तो कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी। सो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।